तो आज हो रहा था मस्त मानसून का सीज़न तो इसमें पापा ले आए थे बहुत सारी सब्ज़ियाँ। तो आइए इन सब्जियों को उठाते हैं और बेडरूम तक चलते हैं क्योंकि हमारा फ्रिज उसी तरफ़ है। तो आज मैं आपको बताऊँगी किस तरीके से आप सब्ज़ियाँ सेट किया कीजिए कि बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी। तो सबसे पहले पुरानी जो सब्ज़ियाँ हैं वो निकाल देंगे और ये जो कोक वगैरह के डिब्बे हैं इन्हें भी ऊपर सेट कर देंगे। इन्हें सेट करते ही क्या होगा कि पुरानी सब्ज़ियाँ ऑटोमेटिकली पहले यूज़ में आएगी अगर हम उन्हें ऊपर रखेंगे और नई सब्जियों को हम नीचे दबा के रखेंगे। अब आप देख रहे हो टमाटर कितने महँगे हैं तो नई सब्जियों में हमने टमाटर तो बिल्कुल नहीं मंगवाए तो ये पुराने वालों को अपन अच्छी तरीके से जो है बेड पर रख देंगे। बेड पे आराम से टमाटर रखने के बाद हम नई वाली जो सब्ज़ियाँ वो नीचे अरेंज करना स्टार्ट कर देंगे। तो सबसे पहले पुराने बीटरूट थे वो हमने ऊपर रख दी। तो यहाँ पे हमने सारी पुरानी सब्ज़ियाँ जो है ऊपर रख ली है। नई सब्जियों के पॉलीथिन इस तरीके से हम खोलेंगे। अब मैं लास्ट में आपको पॉलीथिन वाला लॉजिक समझाऊँगी, वरना आप लोग बोलोगे कहाँ ज्ञान बांटने बैठ गई बीच में। तो यहाँ पे गोभी को सबसे पहले नीचे सेट कर देंगे, उसके बाद इसमें लगा देंगे खीरा और भिंडी। लिटरली भिंडी बिल्कुल मेरे एक्स की तरह, यही एक्स है जिसकी मैं बात कर रही थी, एकदम टॉक्सिक। अब आप बोलेंगे यार किसी सब्ज़ी को टॉक्सिक क्यों बोलना, मैं पूरी बात आपको बताती हूँ। Actually I am allergic to भिंडी। बचपन में क्या था, मुझे भिंडी का टेस्ट अच्छा नहीं लगता था, लेकिन मेरे भाई को पसंद थी इसलिए ये बनती बनती थी। अब इसका जो है मुझे टेस्ट जो है बेटर लगने लगा है। मैं अलग अलग तरीके से, जैसे लहसुनी भिंडी आपने बहुत से रेसिपीज़ चैनल पे देखी होगी, डाली है, लेकिन मैं टेस्ट नहीं कर सकती हूँ क्योंकि I am allergic to it. तो बिल्कुल मेरे एक्स की तरह ही है, एकदम चिपकू का चिपकू, टॉक्सिक का टॉक्सिक, इसका कुछ नहीं हो सकता। तो यहाँ पे भिंडी को साइड में रख के, क्योंकि बनानी तो पड़ेगी, बाकियों को पसंद है, हम करेंगे धनिया का जुगाड़। अब धनिया क्या है, सब बोलते जल्दी ख़राब हो जाता है, तो इस तरीके से कोई डिब्बा ले लीजिए और इसके अंदर सिर्फ धनिया की पत्तियाँ डाल दीजिए, पीछे का पार्ट बिल्कुल हटा दीजिए। तो अगर आप पत्तियाँ डाल के इसको बंद करके रखेंगे तो ये बिल्कुल स्टोर होके रहेगा, अच्छे तरीके से रहेगा और लगभग 10 से 12 दिन तक चलेगा। ये आप देख सकते हो 12 दिन पुराना धनिया है जो कटोरी के अंदर मैंने रखा, अभी पुराना धनिया निकाला है और वो बहुत ही ज़्यादा फ्रेश लग रहा है। तो इस तरीके से आप धनिया भी सेव कर सकते हो। सब्जियां सारी हमारी सेट हो चुकी है, कोक हमारी सेट हो चुकी है, धनिया बिल्कुल सेट है, डिब्बे को हम ऊपर सेट कर देंगे। चलो फ्रिज को बंद करते हैं और अब मैं आपको बताती हूँ लॉजिक। लॉजिक क्या था ना मेरा, वो थैलियों के पीछे ये था कि एकदम से हम थैलियाँ बंद नहीं कर सकते, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो थैली का यूज़ करता है, कभी अपन भी भूल जाते हैं बैग ले जाना बाहर। तो उसकी जगह क्या कीजिए, ऐसी जो थैलियाँ आती हैं इनको रख लीजिए और नेक्स्ट टाइम आप जब भी मार्केट जाएँ या सब्ज़ी लेने जाएँ ना, तो इन्हीं थैलियों का इस्तेमाल कीजिए और उनसे इन्हीं थैलियों में डलवा लीजिए। तो एक तरीके से थोड़ा कम यूज़ कर सकते हैं थैलियों का। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से।